हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जिसमें आपको केक और मिठाई दोनों का फ्लेवर मिलेगा। जी हाँ, ये है हमारा सुपर सॉफ्ट और सुपर स्पेशल Mawa cake. बनाने में बहुत आसान है, एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी हमारा ये केक बना है। इसे बनाने के बाद आपकी केक और मिठाई दोनों की क्रेविंग्स ख़त्म हो जाएगी। चलिए बनाते हैं। इसके लिए यहाँ एक बाउल में हम एक कप खोया लेंगे। तो ये मैंने होममेड मावा लिया है, आप चाहे तो मार्केट वाला भी ले सकते हैं या आप मिल्क पाउडर से इंस्टेंट मावा बना के भी ले सकते हैं, या अगर आपको ये सब भी नहीं करना है तो आप इसकी जगह एक कप यहाँ मिल्क पाउडर ले सकते हैं। रिज़ल्ट आपको सेम मिलेगा। तो ये मावा है जो मीठा नहीं है। हम इसमें सबसे पहले दो टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। ऑयल हमें कोई फ्लेवर वाला यहाँ नहीं लेना है। साथ ही हम यहाँ दो टेबलस्पून बटर डाल देंगे। बटर यहाँ मैंने रूम टेम्परेचर पे लिया है। अगर आप बटर नहीं डालना चाहते हैं तो आप यहाँ कुल चार टेबलस्पून ऑयल डाल दें। सबको हम विस्कर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप यहाँ इसे इलेक्ट्रिक बीटर से भी मिक्स कर सकते हैं। अगर आप ऑयल या बटर दोनों ही नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसकी जगह चार चम्मच यानी वन फोर्थ कप घी भी यहाँ ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ हम three fourth cup powder sugar डालेंगे। साथ ही हम यहाँ आधा कप दूध डाल देंगे। दूध हमें यहाँ नॉर्मल टेम्परेचर पे लेना है और अगर आप मावा मीठा ले रहे हैं तो आप चीनी फिर उस अकॉर्डिंग ही यहाँ ऐड करें। सबको हम एक बार फिर से अच्छे से मिला लेते हैं। आप चाहे तो यहाँ इलेक्ट्रिक बीटर से भी इसे मिला सकते हैं, फिर आपका काम जल्दी हो जाएगा। अच्छे से मिलाने के बाद अभी हम इसके ऊपर एक स्ट्रेनर रख देंगे। आज का ये हमारा केक हम पूरा गेहूं के आटे के साथ बनाने वाले हैं, तो ये हेल्दी भी है। यहाँ मैंने एक cup plus one fourth cup गेहूं का आटा लिया है। आप चाहे तो इसे मैदा के साथ भी बना सकते हैं या आप आधा मैदा आधा आटा भी ले सकते हैं। हम एक बार इसे अच्छे से छान लेंगे। ये जो एक्स्ट्रा है इसे हम हटा देते हैं। अभी इसे हम मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ हम दूध डालेंगे। तो पहले मैंने ये आधा कप दूध लिया है जिसे हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डालेंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। अगर आप एक साथ ज़्यादा दूध डाल देंगे तो फिर इसमें लम्स पड़ जाएंगे, इसलिए आप थोड़ा-थोड़ा दूध यहाँ ऐड करते जाइए। बैटर की कंसिस्टेंसी अभी आप देख सकते हैं काफ़ी थिक है, तो हम ये बचा हुआ दूध पूरा डाल देते हैं और फिर से इसे हम मिक्स कर लेते हैं। अच्छे से मिलाने के बाद अभी भी हमारा ये बैटर थिक लग रहा है, तो मैंने वन फोर्थ कप यहाँ दूध और लिया है जिसे हम फिर से थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डालेंगे। बैटर में थोड़ा-थोड़ा करके दूध डालने से बैटर में लम्स नहीं पड़ते हैं। इसमें अभी हम और दूध डाल देते हैं। हमें इसका बैटर हल्का थिक रखना है, एकदम फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का हमें यहाँ बैटर नहीं बनाना है। अभी आप देख सकते हैं ये कंसिस्टेंसी ठीक है। अब यहाँ हम डालेंगे वनीला एसेंस फ्लेवर के लिए।
और साथ ही हम यहाँ डाल देंगे इलायची पाउडर। हम यहाँ केक और मिठाई दोनों का फ्लेवर ला रहे हैं तो मैंने यहाँ दोनों ऐड किए हैं। आप चाहे तो कोई एक भी डाल सकते हैं या आप इसकी जगह केवड़ा एसेंस या रोज़ एसेंस भी यहाँ ऐड कर सकते हैं। यहाँ अब हम one plus one fourth teaspoon baking powder plus half teaspoon baking soda डालेंगे। इसके ऊपर हम ये बचा हुआ दूध डाल देंगे और इसे अब हम जेंटली मिक्स करेंगे। आप इसे कट एंड फोल्ड मेथड में भी मिक्स कर सकते हैं। तो टोटल हमारा केक में one cup plus one fourth cup दूध काम में आया है। हमने इसे मिक्स कर लिया है। उधर मैंने पतीले को भी प्री हीट होने के लिए रख दिया है। अगर आप ओवन में बना रहे हैं तो उसे भी 10 मिनट के लिए प्री हीट कर लीजिए। लास्ट में अब इसमें हम वन टीस्पून विनेगर डाल देंगे और अच्छे से इसे मिला लेंगे। आप विनेगर की जगह वन टीस्पून यहाँ लेमन जूस भी ऐड कर सकते हैं। विनेगर डाल के हम इसे एक बार अच्छे से मिलाएंगे और तुरंत ही हम इसे ग्रीस किए हुए केक टिन में डाल देंगे। केक टिन में मैंने वन टीस्पून ऑयल डाल के उसे अच्छे से ग्रीस कर लिया था। उसके बाद वन टीस्पून मैदा डाल के अच्छे से डस्ट कर लिया। आप चाहे तो यहाँ बटर पेपर भी लगा सकते हैं। सारा बैटर हमने निकाल लिया है। ऊपर से हम स्पैचुला से इसे ऐसे फ्लैट कर लेंगे। इसे एक बार हम टैप टैप करेंगे जिससे कि इसमें कोई भी एयर बबल ना रहे। अब यहाँ हम डालेंगे नट्स, क्योंकि हम Mawa cake बना रहे हैं तो मैंने ये काजू बादाम पिस्ता जिन्हें मैंने चॉप कर लिया है ऐड कर देंगे। आप अपनी पसंद के कोई से भी नट्स यहाँ ऐड कर सकते हैं। तो ये हमारा Mawa cake रेडी है बेक होने के लिए। तो हम इसे यहाँ पतीले में रख देते हैं। अच्छे से इसे हम कवर कर देंगे। फ्लेम हमें लो मीडियम रखनी है और लो मीडियम फ्लेम पे हम इसे 30 से 35 मिनट के लिए बेक करेंगे या जब तक कि टूथपिक अच्छे से क्लीन ना आ जाए। सेम आप इसे ओवन में भी बना सकते हैं। ओवन में भी हम इसे 180 डिग्री पर 35 से 40 मिनट के लिए बेक कर लेंगे। 35 से 40 मिनट बाद टूथपिक डाल के हम चेक करते हैं तो ये क्लीन आ रही है। सेंटर में भी हम एक बार इंसर्ट करते हैं, सेंटर से भी एकदम क्लीन है। इसका मतलब केक हमारा अच्छे से बेक हो गया है। गैस का फ्लेम अब हम यहीं पे ही बंद कर देते हैं। इसे बाहर निकालते हैं और अच्छे से ठंडा होने देते हैं। केक हमारा ठंडा हो गया है। इसे अब हम डीमोल्ड करते हैं तो हम इसे किसी प्लेट या बोर्ड पे ऐसे पलट देंगे। जस्ट इसे हम एक बार ऐसे टैप टैप करेंगे और आप देखेंगे बहुत ही आसानी से हमारा केक बाहर आ जाएगा। मेरा वो शॉट मिस हो गया है। तो ये हमारा एकदम सुपर सॉफ्ट और स्पॉन्जी Mawa cake बनके तैयार है। बनाने में आपने देखा बहुत आसान था और खाने में तो इसका टेस्ट आपको एकदम लाजवाब लगने वाला है। चलिए इसे अब हम कट करते हैं।
मेरे काटने से ही आपको पता लग जाएगा कि कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी हमारा ये केक बन के तैयार हुआ है। तो ये हमने पुणे का फेमस Mawa cake घर पे ही बहुत ही आसानी से बना के तैयार कर लिया है। इसे हमने बिना अंडा बिना ओवन बनाया है। एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी और जालीदार हमारा ये केक बना है। बनाने में आपने देखा बहुत आसान था। साथ ही हमने इसे आटे के साथ बनाया है तो ये हेल्दी भी है। तो इस न्यू ईयर आप भी ये केक बना सकते हैं। इसमें आपको मिठाई और केक दोनों का फ्लेवर मिलेगा। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नई और आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।